रब दा की पौना, एधरों पुटणा ते ओधर लाउणा। कृपया इस पर प्रकाश डालने की कृपा करें। इस वक्तव्य के पीछे की जनश्रुति को पहले समझते हैं। कहा जाता है कि, कि जब Bulle Shah युवा थे तो परमात्मा की तलाश कर रहे थे और किसी योग्य गुरु की खोज कर रहे थे। किसी ने इनायत शाह के बारे में उन्हें बताया और Bulle Shah वहाँ पहुँच गए। उस समय इनायत शाह बागवानी कर रहे थे, खेती कर रहे थे प्याज की, और जब उन्होंने Bulle Shah को देखा तो पूछा कि युवक, तुम कुछ जानना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो, यहाँ आने का तुम्हारा क्या प्रयोजन है? Bulle Shah ने कहा कि मैं परमात्मा को पाना चाहता हूँ। इनायत शाह ने प्याज का एक पौधा एक जगह से उखाड़ा और दूसरी जगह लगाते हुए कहा, रब दा की पौना, एधरों पुटणा ते ओधर लाउणा। अर्थात कि ईश्वर को पाना तो बस ऐसे ही है जैसे एक पौधा इधर से उखाड़ना और दूसरी तरफ लगा देना। अर्थात हमारी चेतना संसार से जुड़ी है, इसे वहाँ से उखाड़ कर आत्मा और परमात्मा से जोड़ देना है। तो आओ जानते हैं कि संसार है क्या, जहाँ से हमको अपनी चेतना को उखाड़ना है। आत्मा है क्या, परमात्मा है क्या, जहाँ से हमको अपनी चेतना को जोड़ना है। संसार क्या है? संबंध ही संसार है। अर्थात मन जहाँ जहाँ जोड़ बनाता है वही संसार है। ये जो तुम मकान देख रहे हो या पेड़ पौधे देख रहे हो, ये संसार नहीं है। सामान्यतः हम संसार से ऐसा समझते हैं कि शायद प्रकृति संसार है या ये मकान। नहीं, वास्तव में जहाँ जहाँ मन का जोड़ बनता है, मन का जहाँ जहाँ विस्तार है, वही संसार है। दूसरे शब्दों में अगर कहूँ तो कहना होगा कि मैं और मेरा का विस्तार ही संसार है, हमता और ममता का विस्तार ही संसार है। तो करना क्या है? संसार से कह रहे हैं कि संसार से चेतना को उखाड़ना है। तो उखाड़ने की कला क्या होगी, अर्थात संसार से मुक्त होने की कला क्या होगी, इस बात को जानना ज़रूरी है। अगर संसार से मुक्त होना है तो मेरा और मैं से मुक्त कैसे होगे, ये जानना ज़रूरी है। अर्थात मेरा और मैं से मुक्त हो जाना ही संसार से मुक्त हो जाना है। पलटू साहब कहते हैं, हमता ममता को छोड़ देवे। हमता क्या है? अहंकार, मैंपन। ममता क्या है? ये मेरापन। कहते हैं हमता ममता को छोड़ देवे, यही तो मूल जंजाल है जी। सभी संत इस बात को कहते हैं कि अगर परमात्मा की ओर जाना है, आत्मा से जुड़ना है, तो मैंपन और मेरापन, हमता और ममता, इन दोनों से मुक्त होना ज़रूरी है। इसको राधा स्वामी मत के प्रवर्तक स्वामी जी महाराज कहते हैं, बड़े बड़ा प्यारा अंदाज है, कहते हैं मोटे बंधन जगत के और गुरु भक्ति से काट। ये जो मेरा का बंधन है ये मोटा बंधन है, ये दिखाई भी पड़ता है। अगर गुरु से हम नाता जोड़ते हैं, गुरु के प्रेम में पड़ जाते हैं, तो फिर मेरा के बंधन से हम मुक्त हो जाते हैं। और झीने बंधन चित्त के और कटे नाम प्रताप। और जो मैं है, ये जो अहंकार ये दिखाई नहीं पड़ता है, ये झीना बंधन है। झीने बंधन चित्त के कटे नाम प्रताप। नाम को जानना है, ओंकार जानना है, ओंकार के श्रवण से, ओंकार के सुमिरन से फिर हम अहंकार से मुक्त हो जाते हैं। तो ये है संसार से मुक्त होने की कला। तो अब आओ जानते हैं कि ये जो चेतना का पौधा है, संसार से तो हमने उखाड़ लिया, लेकिन अब इसको रोपना कहाँ है? इसको आत्मा में रोपना है। तो आत्मा क्या है? ये जो चेतन अंतराकाश है, ये जो भीतर आंख तुम बंद करोगे तो देखोगे कि वहाँ कोई आकार नहीं है, वहाँ कोई विचार नहीं है। तो वो जो निराकार है, धीरे धीरे जानोगे कि वह बाहर के आकाश की तरह ही थ्री डायमेंशनल है। उसमें भी एक गहराई दिखेगी। जैसे Oshodhara में जब ध्यान के लिए तुम आओगे तो ध्यान की प्रक्रिया में ले जाया जाएगा और वहाँ तुम इस अंतराकाश से परिचित होगे और देखोगे कि बहुत ही सुंदर अंतराकाश है, जैसे बाहर का आकाश है। तो उस वो जो अंतराकाश है वो जड़ नहीं है, जैसे बाहर का भी आकाश है ये जड़ नहीं है, ये चेतन है। ऐसे ही भीतर का अंतराकाश भी जड़ नहीं है, निर्जीव नहीं है, ये चेतन है। और यह चेतन अंतर आकाश ही हमारी आत्मा है। तो कैसे इसमें जड़ जमाएंगे? तुमने चेतना को संसार से उखाड़ा और आत्मा से जोड़ा। अब आत्मा में कैसे इसकी जड़ें मजबूत हो, आत्मा में ये जड़ जमाने की हमारी विधि क्या होगी? तो पहली बात है कि निराकार को जानो। निराकार को जाने बिना तुम आत्मा को नहीं जान सकते। तो किसी योग्य गुरु से, किसी योग्य आचार्य से इस निराकार को जानो और एक बार जान गए तब उसके प्रति जागो, अर्थात निराकार का स्मरण करते रहो। जितना निराकार का स्मरण करोगे, जितना निराकार का दर्शन करोगे, उतना ही निराकार के प्रति दर्शन घटित होगा। और सच कहो तो यही ध्यान है। ध्यान और कुछ नहीं है, निराकार को जानना और निराकार का दर्शन करना, निराकार से जुड़ना, यही ध्यान है।
यहीं रुक मत जाना, आगे तुम जानोगे कि इस निराकार में, इस अंतराकाश में नाद गूंज रहा है, नाद की निरंतर गूंज हो रही है और उस निराकार का श्रवण करो। इसको कई नामों से पुकारा जाता है, ओंकार, अनाहत नाद, अनहद नाद, उद्गीत, प्रणव, सदाए आसमानी, बांगे आसमानी, राम नाम, सत्यनाम, सार शब्द, कई कई नामों से पुकारा गया है। असली बात यह है कि यह हमारी आत्मा में गूंज रही निरंतर ध्वनि है। तो उस नाद को जानो। जैसे Oshodhara के ध्यान समाधि में आते हो तो इस नाद का परिचय कराया जाता है, नाद का श्रवण कराया जाता है। और फिर क्या करना है, अब इसी अंतराकाश में नूर जगमगा रहा है, डिवाइन लाइट है। जैसे नाद है, डिवाइन साउंड है, ऐसे डिवाइन लाइट है। तो उस डिवाइन लाइट को जानो। जैसे Oshodhara में जब तीसरे तल के कार्यक्रम निरति समाधि में आते हो तो उस समय तुमको डिवाइन लाइट से परिचित कराया जाता है। तो उस नूर को जानो, उस नूर का दर्शन करो। तो क्या किया अब तक तुमने? निराकार को जाना, फिर क्या जाना, वहाँ गूंज रहे नाद को जाना, फिर क्या जाना, वहाँ जगमगा रहे नूर को जाना। अब यही मत रुको, अब ये नाद और नूर को कौन जान रहा है, ये प्रश्न तुम्हारे मन में उठना चाहिए। क्योंकि जो आत्मा में नाद का गुंजार हो रहा है, ये कान, हमारे भौतिक कान उसको नहीं सुन सकते, तो फिर कौन सुन रहा है? और ये जो अंतराकाश में नूर जगमगा रहा है, तो भौतिक आंखें उसको नहीं देख सकती, तो फिर कौन देख रहा है? और तब जानोगे कि नाद और नूर को जानने वाला जो ज्ञाता स्वरूप तत्व है वह हमारा चैतन्य है, जो आत्मा का ही अविभाज्य हिस्सा है। नूर वहीं जगमगा रहा है, नाद भी वहीं जगमगा रहा है, और ये चैतन्य भी जो नाद और नूर को जान रहा है वह भी वहीं विद्यमान है। अब जैसे मैं एक उदाहरण दूँ, हमारा शरीर है, अब हमारा हाथ है और हमारी आंखें हैं, तो हाथ को कौन देख रहा है? हाथ दृश्य है और हाथ को देखने वाली आँख है, वो दर्शक है या दृष्टा है। अब जो आँख भी उसी शरीर में मौजूद है और हाथ भी उसी शरीर में मौजूद है, ऐसे ही आत्मा के ही ये सब अंग हैं, चाहे निराकार हो, चाहे नाद हो, चाहे नूर हो। तो उस ज्ञाता स्वरूप चैतन्य को जानो जो नाद और नूर को जान रहा है। जिसके लिए इस पूरी प्रक्रिया के बारे में कुछ संतों के वक्तव्य हैं, उनमें से दो के वक्तव्य यहाँ मैं उद्धृत कर रहा हूँ ताकि इस पूरी प्रक्रिया को तुम ठीक से समझ लो। जैसे राजस्थान के दरिया साहब बड़े प्यारे संत हैं, कहते हैं तज विकार। कहाँ से बात शुरू करनी होगी? संसार छोड़ना पड़ेगा, और संसार है तो फिर काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, ईर्ष्या है, द्वेष है, तो इनका त्याग करना होगा। उसी बात को कह रहे हैं तज विकार, और फिर आकार तज, और भीतर जाना होगा। अब आकार को भी छोड़ देना होगा, निराकार में जाना होगा। शरीर आकार है या जो भी लोग दिखाई पड़ते हैं, जो प्रकृति दिखाई पड़ती है, ये सारे आकारों को अब छोड़ दो, निराकार को ध्याय। अब निराकार के प्रति जागो, जिसके बारे में मैंने बताया कि जो बंद आंखों से जो दिखाई पड़ता है वो निराकार है, तो उस निराकार के प्रति जागो, निराकार का ध्यान करो और यहीं रुक मत जाना। आगे कहते हैं कि निराकार में बैठ कर और निराधार लौलाए, और उस निराकार में स्थिर होकर के वहाँ जो निराधार है, जो नाद के रूप में गूंज रहा है, जो नूर के रूप में जगमगा रहा है, अब उससे लौ लगाओ। इस बात को चरणदास भी बड़े प्यारे अंदाज में कह रहे हैं। कहते इंद्री पलटे मन बसै। कहते इंद्रियां सामान्यतः संसार की ओर दौड़ती हैं, बाहर बाहर दौड़ती हैं। अब वहाँ से उस बहिर्जगत से मुक्त होकर अंतर जगत में मन क्या विचार कर रहा है, मन क्या जलेबी पका रहा है, उस मन पर आ जाओ और मन पलटे बुध माही। अब मन पर मत रुको, मन का जो साक्षी चैतन्य है, वो जो बोध है, अब वहाँ पहुँचो। जैसे मैंने बताया ना, चैतन्य है, नाद और नूर का ज्ञाता है, अब वहाँ पर आ जाओ। और फिर बुध पलटे हरि ध्यान में, अब गोविंद को जानो कि गोविंद क्या है, और गोविंद के सुमिरन में जीना शुरू करो और फिर ही लय हो जाएं, और फिर तो गोविंद के साथ मिलकर एक हो जाओ, समाधि में चले जाओ। तो ये प्रक्रिया है आत्मा में जड़ जमाने की, ध्यान के द्वारा, समाधि के द्वारा। अब आओ जानते हैं परमात्मा क्या है। ये जो समस्त अस्तित्व है, ये समस्त जो आकाश तुम देख रहे हो, ये जीवंत है और ये परम चैतन्य है और यही परमात्मा है और यही सृष्टि करता है। सारी सृष्टि इसी की रचित है, ऐसा सभी संतों का अनुभव है। और यह जो परमात्मा है, ये समस्त जीवंत आकाश, ये सत है, चित है, आनंद है। सत का अर्थ क्या हुआ? वो शाश्वत है, उसका कोई आदि नहीं, उसका कोई अंत नहीं है, वो शाश्वत है। और क्या है? चित है। चित का अर्थ क्या हुआ? वो चैतन्य है। और क्या है? आनंद है। वो नित नूतन है, अकारण प्रफुल्लित है और अकारण तृप्त है, ऐसा परमात्मा है। Osho कहते हैं, जिस दिन तुम आकाश की जीवंतता को जानोगे, जिस दिन तुम आकाश की चैतन्यता को जानोगे, उसी दिन तुम परमात्मा को पहचानोगे। इस बात को हमने अपनी एक गज़ल में लिखा है, मेरे मुर्शिद ने कहा सिद्धार्थ सुन, आसमां खुद है खुदा हम क्या करें। ये जो आकाश है ये स्वयं ही परमात्मा है।
तो अब जानते हैं कि परमात्मा को हमने जाना तो, लेकिन परमात्मा से जुड़ने की कला क्या है। ये परमात्मा से जुड़ने की कला का नाम ही सुमिरन है, जिसके लिए गुरु तेग बहादुर जी कहते हैं, मान मोह को परिहरे। ये मान क्या है? ये मैंपन है, ये हमता है। और मोह क्या है? ये मेरापन है, ये ममता है। तो सभी संत इस बात को कहते हैं, मान मोह को परिहरे आ गोविंद के गुण गावे। जहाँ भी गुण गाना शब्द आता है गुरबाणी में या संतों की वाणी में, उसका अर्थ होता है सुमिरन करना, याद करना, परमात्मा की याद करो। कह नानक ऐसे कोई प्राणी जीवन मुक्त कहावे। कह रहे हैं कि अगर ऐसा करोगे तो फिर तुम जीवन मुक्त हो जाओगे, मोक्ष को, परम आनंद को प्राप्त हो जाओगे। और ये जो संसार से मुक्त होना, आत्मा से जुड़ना, परमात्मा से जुड़ना, इसके लिए Oshodhara में प्रज्ञा, समाधि और सुमिरन के कई कार्यक्रम हैं, उनसे जुड़ करके हम इस, इसे संसार से मुक्त होकर के आत्मा और परमात्मा में अपनी चेतना की जड़ें जमा सकते हैं। प्रथम प्रश्न पर चर्चा को हम यहीं विराम देते हैं।
नॉलेज।